Best 3D printer 2023 in India. Market में मिलने वाले सारे 3D printers को कंपेयर करने के बाद मैं आपको चार बेस्ट मॉडल बताऊँगा जो कि बेस्ट है। उससे पहले एक चीज जान लो, जितने भी प्रिंटर हैं बीस हजार के बजट है वो सारे एफडीएम प्रिंटिंग को सपोर्ट करते हैं, जिसका बेसिकली मतलब ये है कि एक फिलामेंट होएगा जिसको जो गर्म होएगा मेल्टिंग पॉइंट तक पहुँचने के बाद उसको प्रिसाइजली एक्सट्रूडर की मदद से काटा जाएगा, जिससे आपका थ्री ऑब्जेक्ट अपने आप बन जाएगा। आपको इसमें कुछ भी नहीं करना। वैसे तो अमेज़न फ्लिपकार्ट पे जाओगे ना, बहुत ज्यादा कंफ्यूजन है। सेम मॉडल को जो कि चाइना से आ रहा है डिफरेंट डिफरेंट नाम से बेच रहे हैं, तो आपने ब्रांड के नेम में कंफ्यूज नहीं होना। चौदह हजार के बजट में जो आप कंसीडर कर सकते हो वो है एंडर थ्री। मैं कंसीडर कर रहा हूँ Creality ender three B slot इसको। इसमें एंडर थ्री इंपॉर्टेंट है जो कि चाइना से आ रहा है, बाकी क्रिएटिलिटी तो इन्होंने अपना स्टैंप लगा दिया है, दैट्स ऑल। अब ये अपग्रेडेड एक्सट्रूडर के साथ आ रहा है जो कि एम के टेन है। इसमें क्विक हीटिंग बेड मिल जाता है, जिसका मतलब है पांच मिनट में 110 डिग्री सेंटीग्रेड तक टच कर सकता है। इसका बेसिक एडवांटेज आपको थ्री डी मॉडलिंग में मिलेगा ताकि प्रिसाइजली आपका थ्री डी ऑब्जेक्ट बन सके। एफडीएम प्रिंटिंग मशीन है जो कि मैं पहले एक्सप्लेन कर चुका हूं आपको। इसमें रिकवर्ड प्रिंट फंक्शन आपको देखने को मिल जाता है कि आपका जो अनफिनिश्ड ऑपरेशन है ना उसको कभी भी आप रिज्यूम कर पाओगे। बी स्लॉट पीओम व्हील आपको देखने को मिल जाते हैं और इसमें ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों टाइप से आप काम कर सकते हो। अब इस file S T L, O B J, G code ये तीनों फॉर्मेट को सपोर्ट करता है और मोस्टली थ्री जी ऑब्जेक्ट इन्हीं तीन फॉर्मेट में लोग बनाते हैं। 4.4 स्टार रेटेड है, सात सौ तिरसठ से ज्यादा रेटिंग्स है, चौदह हजार के बजट में मिल जाएगा। One of the best three D printer है जिसको आपने डेफिनेटली कंसीडर करना चाहिए। Same Ender three model wall three D नाम से भी आता है पंद्रह हजार में। तो मेरी रिकमेंडेशन होगी क्यों आपने डेढ़ हजार रुपए देने हैं जबकि वो सेम मॉडल है, डिट्टो सेम है, बस दैट डिफरेंस ऑफ ब्रांडिंग। तो दोनों में से कोई भी एक परचेज कर सकते हो। नेक्स्ट मॉडल है एंडर थ्री नियो। इसमें एक न्यू फीचर आपको देखने को मिलेगा, पहले के कंपैरिजन में ज्यादा एनहेंस है कि इसमें फुल मेटल बाउडेन एक्सट्रूडर आपको देखने को मिलेगा। इसमें आपको हीट सिंकिंग भी देखने को मिलेगी। कई बार नोटिस करा गया है कि थ्री डी प्रिंटर बहुत ज्यादा हीट अप हो जाते हैं और उनको कूल डाउन होने में काफी टाइम लगता है, तो ये वहां पे आपकी हेल्प करेगा कूल डाउन करने में। इसमें C R touch auto levelling kit देखने को मिलती है। रिज्यूम प्रिंटिंग फंक्शन इसमें भी आपको देखने को मिल जाता है। ये भी आपका एफडीएम प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी पे ही आता है। 32 बिट साइलेंट मदरबोर्ड के साथ आता है, जिसका बेसिक मतलब है कि नॉइज जो है कम करेगा। वैसे थ्री डी प्रिंटर काफी ज्यादा नॉइज करते हैं। इसमें भी आपको मॉड्यूल हॉट बेड स्प्रिंग आपको देखने को मिलती है। अभी ये P L A, A B S, F E T G इन तीनों फॉर्मेट को सपोर्ट करता है। 4.2 स्टार रेटेड है, आठ सौ चौवन से ज्यादा रेटिंग्स है, अठारह हजार के बजट में one of the best three D printer है जो कि एडवांस फीचर के साथ आता है। 18,000 में एक और प्रिंटर आपको देखने को मिल जाता है, वो है एंडर थ्री बी टू नियो। अभी ये भी फुल मेटल बाउडेन एक्सट्रूडर के साथ आता है। इसमें एक डिफरेंस ये है कि इसमें रोटेटरी नोब आपको देखने को मिल जाता है एक्सट्रूडर, जो कि बहुत ज्यादा आपके लिए इजी रहेगा जब आप इसको फिलामेंट को फिट ऑन करोगे। इसमें मॉडल प्रीव्यू ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। ये न्यू कस्टमाइजेशन में है, मतलब न्यू फीचर है जिसे आप प्रीव्यू एक बार देख पाओगे। अपग्रेडेबल मॉड्यूल स्प्रिंग्स आपको मिल जाते हैं और बाकी रिमेनिंग सारी टेक्नोलॉजी सेम है, just like C R touch auto levelling function, resume printing, F T M printing ये भी सपोर्ट करता है। Three thirty two bit बिट का साइलेंट मदरबोर्ड है और PC spring steel magnetic plate के साथ आता है। अभी इसमें S T L, O B J, A M F ये तीनों फॉर्मेट को सपोर्ट करता है फाइल में, और फिलामेंट में ये P L A, P T G, A B S इन तीनों फॉर्मेट को सपोर्ट करता है फिलामेंट में। Filament one of the important object है इन थ्री डी प्रिंटिंग, सो आप इस चीज को अच्छे से समझिएगा। 4.3 स्टार रेटेड है, 1200 से ज्यादा रेटिंग से 18,000 के बजट में आराम से आपको मिल जाएगा। डेफिनेटली कंसीडर करना। सिमिलर मॉडल कोंगसो थ्री डी एंडर 3 B2 नाम से भी अवेलेबल है, 19,000 के बजट में। दोनों में से कोई भी परचेज कर सकते हो जो भी बेस्ट बाय में अवेलेबल हो। 20,000 के अंदर एक और आपको मॉडल मिलेगा बॉक्सी लैब एक्विला X2। ये कंप्लीटली डिफरेंट मॉडल है। इसमें कलर स्क्रीन आपको मिल जाती है including rotary knob. X Y axis में बेल्ट एडजस्टमेंट मिल जाता है जो कि बाकी मॉडल्स में आपको देखने को नहीं मिल रहा था। लार्ज एंड वाइब्रेंट यूआई है, मतलब आप अपने ऑब्जेक्ट को प्रिंट करने से पहले सारी चीजें देख पाओगे। रिज्यूम प्रिंटिंग का इसमें भी फंक्शन है। रिमूवेबल ग्लास बेल्ट प्लेट इसमें भी आपको देखने को मिल जाती है। फिलामेंट ऑटो फीडिंग ऑप्शन है, बार बार आपको मैनुअली एडजस्ट नहीं करना पड़ेगा। फिलामेंट रन आउट डिटेक्शन भी आपको देखने को मिल जाता है, जिसका मतलब है अगर बीच में से कभी टूट जाता है तो वो चीज आपको स्क्रीन पे समझ में आ जाएगी। 32 बिट साइलेंट मदरबोर्ड है, पोर्टेबल यूजर फ्रेंडली इसका इंटरफेस है। फिलामेंट इसमें PLA, ABS, PETG, TPUG ये चारों फॉर्मेट को सपोर्ट करता है। 4.3 स्टार रेटेड है, 1600 से ज्यादा रेटिंग है। 19,000 के बजट में इसको आप खरीद सकते हो और ये one of the best 3D printer है 20,000 के बजट में। अगर अभी भी कंफ्यूजन है, 20,000 पूरा आपका बजट है तो मेरी रिकमेंडेशन होगी बॉक्सी लैब एक्यूला X2 ले लो, क्योंकि ये चारों टाइप के फिलामेंट को सपोर्ट करता है। 18,000 अगर आपका बजट है तो एंडर 3 B2 नियो या एंडर 3 नियो, इन दोनों में से कोई भी कंसीडर कर लो। थोड़े बहुत फीचर्स का अंतर है, बाकी मेजर डिफरेंस नहीं है। 15,000 के बजट में आप एंडर 3 के साथ ही जाओ, क्योंकि one of the best and low budget में आपको मिल जाता है और आपके सारे काम करा देगा।